हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं Aman Sharma, welcome to ScoreShala। आज हम देखने जा रहे हैं Geography का chapter minerals and energy resources. अब बच्चा अभी तक हमने मेटेलिक, नॉन मेटेलिक, हम इनके बीच में डिफरेंसेस हम समझ चुके थे, इन, इनको हमने अदर टॉपिक्स और अदर वीडियोस के अंदर पूरा क्लियर कर लिया है। आज हम देखने जा रहे हैं types of energy resources. जैसे कि हमने उस चार्ट में देखा था कि सर हमारा पहला कौन सा टॉपिक था मिनरल्स के अंदर, कि पहला था मेटेलिक, फिर था नॉन मेटेलिक और एंड में कौन सा था सर एनर्जी। अब ऐसे में आज हम देखने जा रहे हैं types of energy resources. अब बच्चा क्या होता है ना कि जो एनर्जी है ना उसको भी हमने क्लासीफाई कर रखा है। क्यों क्लासीफाई कर रखा है? क्योंकि सर जो एनर्जी जिस जो इसके सोर्सेज है ना, सोर्सेज है ना हमेशा वरी करते हैं। जो एनर्जी है वो हमें किसी एक सोर्स से नहीं मिलते हैं, कई टाइप के सोर्सेज उसमें यूज होते हैं। इसीलिए हमें हमेशा एनर्जी रिसोर्सेज को समझने से पहले उसके टाइप्स को समझना जरूरी होता है। Energy is required for all activities. जैसा कि हमें पता है कि जो एनर्जी है ना उसकी रिक्वायरमेंट है सर हर एक्टिविटी में। बेसिकली जो एनर्जी है उसका यूज है हर जगह पे। It is needed to cook. Basically हम जो एनर्जी है उसको यूज करते हैं कुकिंग में। कुकिंग में सर कैसे करते हैं सर? इंडक्शन का नाम तो आपने सुना ही होगा। इसके अलावा टू प्रोवाइड लाइट, बेसिकली हमें क्या लाइट प्रोवाइड करने के लिए भी किसका यूज करना पड़ता है? एनर्जी का यूज करना पड़ता है। हीट के लिए भी हमें एनर्जी का यूज करना पड़ता है। To propel vehicles and to drive machinery in industries energy can be generated. Basically क्या है कि जो हमारे जो ये व्हीकल्स होते हैं, जो हमारी मशीनरीज होती है ना, उसके लिए भी हम किसका यूज करते हैं? एनर्जी का यूज करते हैं, ताकि वो क्या कर सके, रन कर सके। फिर हम आगे देखते हैं क्या energy can be generated from fuel minerals like coal, petroleum, natural gas, uranium from electricity. Basically बच्चा क्या होता है कि जो हमारे है ना रिसोर्सेस है, जैसे कि कोल है, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैस है, यूरेनियम है, इनके थ्रू हम क्या करते हैं, एनर्जी का जनरेशन करते हैं। तो सर हमें ये तो समझ में आ गया कि अगर हमें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए तो उसके लिए हमें किसका यूज करना पड़ेगा, पेट्रोलियम का, नेचुरल गैस का, यूरेनियम का, कोल का। फिर हम आगे देखते हैं क्या energy resources can be classified as conventional and non conventional resources. अब बच्चा बेसिक हम अब एक टर्मोलॉजी हमारे सामने आ रही है, एक टर्म हमारे सामने आई है सर कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल। तो सर कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज में डिफरेंस क्या है? तो बेसिक बच्चा क्या है, हम एकदम है ना बेसिक से समझते हैं, एक मोटा मोटा हम डिफरेंस समझने की कोशिश करते हैं सर कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल में। अब क्या होता है बच्चा, जो कन्वेंशनल रिसोर्सेज होते हैं ना एनर्जी प्रोडक्शन के, वो कैसे होते हैं सर, वो एग्जॉस्टेबल होते हैं। मतलब हमने एक बार उन्हें यूज किया, उसके बाद हम उससे वापस एनर्जी डिराइव नहीं कर सकते। जैसा कि हम देखते हैं कि जो हमारे व्हीकल्स होते हैं जिसमें हम पेट्रोल या डीजल हम उसमें डालते हैं, अब ऐसे में क्या होता है बच्चा, एक फिक्स है ना किलोमीटर्स के बाद हमें वापस से पेट्रोल या डीजल उसमें फिल करवाना पड़ता है। अब ऐसा क्यों है सर? क्योंकि जो पेट्रोल, डीजल, कोल ये सब क्या है, ये है ना हमेशा एग्जॉस्टेबल है। मतलब ये एक बार अगर खत्म हो गए या एक बार ये एग्जॉस्ट हो गए, उसके बाद हम इससे एनर्जी डिराइव नहीं कर सकते। जैसा कि आप समझ ही गए होंगे कि जो कन्वेंशनल है उसका मतलब है जो रिन्यूएबल नहीं है। तो नॉन कन्वेंशनल कौन से होते हैं? जो रिन्यूएबल है। अगर उस रिसोर्स को आज हमने यूज किया तो उसी रिसोर्स को कल भी हम यूज करके हम एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। पर बेसिकली बच्चा अगर हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चलते हैं ना तो कई बार हमें कुछ है ना डिफरेंसेस पूछ लेते हैं। अब ऐसे में हमें ध्यान होना चाहिए, हमें एक आइडिया होना चाहिए, हमें हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए ध्यान होना चाहिए सर कि आखिर जो ये हमारे कन्वेंशनल सोर्सेस है या फिर जो ये नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज हैं, आखिर इनमें डिफरेंस क्या है। तो हम देखते हैं the sources of energy which are in use from the past are called as a conventional sources of energy. Basically conventional sources क्या है, जिन्हें हम पास से मतलब बहुत टाइम से यूज कर रहे हैं, और जो नॉन कन्वेंशनल होते हैं वो अभी रिसेंट टाइम्स में मतलब उनके लिए जो टेक्नोलॉजी है ना वो जस्ट अभी आई है, कुछ साल ही हुए हैं, इसीलिए हम उसे अभी यूज करना हमने शुरू किया है। जो कन्वेंशनल सोर्सेज होते हैं वो एग्जॉस्टेबल होते हैं। एग्जॉस्टेबल का मतलब अगर हम एक बार उसे यूज कर लेते हैं, हम एक बार उसे एग्जॉस्ट कर देते हैं, तो उसके बाद हम उससे वापस एनर्जी डिराइव नहीं कर सकते। उसके अलावा नॉन कन्वेंशनल कैसे होते हैं सर? इनएग्जॉस्टेबल होते हैं, मतलब अगर हमने एक बार उससे एनर्जी डिराइव कर ली है तो हम उससे वापस एनर्जी डिराइव कर सकते हैं। फिर हम आगे चलते हैं सर कि एग्जाम्पल जैसे कि कोल है, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैस है, इलेक्ट्रिसिटी है। बेसिकली कोल के बारे में तो आपने देखा ही होगा, सुना ही होगा कि अगर हम कोल को यूज करते हैं उसका जो वेट है ना वो कम हो जाता है। बेसिकली जो कोल है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें सर? ऐश में कन्वर्ट हो जाता है। अब ऐसे में है ना हम उस ऐश से वापस से कभी भी एनर्जी को जनरेट नहीं कर सकते, इसीलिए ये कैसा रिसोर्स है? कन्वेंशनल रिसोर्स है। इसके अलावा are some examples of conventional sources of energy. और इसी के अलावा हम चलते हैं नॉन कन्वेंशनल जैसे टाइडल एनर्जी। बच्चा टाइडल एनर्जी कैसे यूज होती है? जो हम टाइड्स के थ्रू, जो वाटर के अंदर, जो ओशियन के अंदर टाइड्स आते हैं ना, उन टाइड्स के थ्रू हम क्या करते हैं? टाइडल एनर्जी जनरेट करते हैं। फिर दूसरा आता है विंड एनर्जी। बेसिकली जो विंड है उसके थ्रू हम जो एनर्जी जनरेट करते हैं ना उसे हम क्या कह देते हैं? विंड एनर्जी कह देते हैं। सोलर एनर्जी, जो हम सोलर प्लांट्स के थ्रू हम जो एनर्जी जनरेट करते हैं ना उसे हम क्या कहते हैं? सोलर एनर्जी कहते हैं। बेसिकली जो सोलर पैनल्स होते हैं ना हम उससे, उसके थ्रू भी क्या है ना एनर्जी को जनरेट करते हैं। और यही कुछ एग्जाम्पल है सर नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज के। अब जो कन्वेंशनल सोर्सेज है ना ये एनवायरमेंट को क्या करते हैं? पोल्यूट करते हैं, क्योंकि सर इनसे वापस एनर्जी डिराइव करी नहीं जा सकती और ये क्या एंड में क्या रेजिड्यू छोड़ते हैं, क्या अपना छोड़ते हैं? वेस्ट छोड़ते हैं। अब ऐसे में हम चलते हैं नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज की तरफ। नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज क्या होते हैं? एनवायरमेंट फ्रेंडली होते हैं। सर एनवायरमेंट फ्रेंडली होने के कारण इसको यूज करने से एनवायरमेंट को कोई हार्म नहीं होता है। तो बेसिकली हम है ना मोटा मोटा समझ चुके हैं कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल के बीच में डिफरेंस क्या है। कन्वेंशनल जो होता है वो हम बहुत समय से यूज करते आ रहे हैं, जबकि नॉन कन्वेंशनल को हमने यूज करना अभी शुरू किया है। जो कन्वेंशनल होते हैं वो एग्जॉस्टिबल होते हैं, जो नॉन कन्वेंशनल होते हैं वो इनएग्जॉस्टिबल होते हैं। बेसिकली हम उसे वापस यूज कर सकते हैं। फिर हम देखते हैं क्या कि जो कन्वेंशनल सोर्सेज के कुछ एग्जाम्पल है हमारा कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, जबकि नॉन कन्वेंशनल का एग्जाम्पल है टाइडल एनर्जी, विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी। बेसिकली कन्वेंशनल जो सोर्सेज होते हैं वो एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करते हैं, जबकि जो नॉन कन्वेंशनल होते हैं वो एनवायरनमेंट को पॉल्यूट नहीं करते हैं। फिर हम आगे देखते हैं कन्वेंशनल सोर्सेस इंक्लूड, जो कन्वेंशनल सोर्सेस की जो लिस्ट है ना वो बहुत बड़ी है। बेसिकली अगर आपने अभी तक नहीं समझा सर कोल है, जो पेट्रोलियम है, उसके थ्रू आपको नहीं समझ में आया, तो कुछ एग्जाम्पल्स और है, जैसे कि फायरवुड, जो हम घर में जो चूल्हे में आग लगाते हैं किसके थ्रू सर, वुड्स के थ्रू, वो भी क्या है सर, कन्वेंशनल सोर्स है। क्यों है सर? क्योंकि एक बार उन वुड्स को यूज करने के बाद हम उसको वापस यूज नहीं कर सकते। जैसे कि कैटल डंग केक हुआ, उसके अलावा ये केक किसको पसंद है कमेंट सेक्शन में बताना। फिर हम आगे देखते हैं क्या कोल है, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैसेस है एंड इलेक्ट्रिसिटी है। बेसिकली क्या है, हाइडल और थर्मल। बेसिकली क्या होता है कि जो कोल है, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैसेस है ना, ये कैसे है, कन्वेंशनल है, और electricity both hydel and thermal. Basically जो हाइडल एनर्जी और जो थर्मल एनर्जी होती है वो भी कैसी होती है, कन्वेंशनल होती है। बेसिक अब कुछ बच्चों को लग रहा होगा सर ये कैटल डंग केक क्या है, तो आप गूगल पे सर्च करके एक बार देखिएगा कि आखिर कैटल डंग केक होता क्या है। फिर हम आगे देखते हैं क्या non conventional sources include solar, wind, tidal, geothermal, biogas and atomic energy. जो नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज है उसके अंदर सर सोलर आता है, विंड आता है, टाइडल आता है, जियोथर्मल आता है। बेसिकली जियोथर्मल है ना बच्चा, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हम देखते हैं क्या बायोगैस है, इसके अलावा एटॉमिक एनर्जी है। फिर हम आगे देखते हैं firewood and cattle dung cake are most common in rural India. तो अब आप समझ ही गए होंगे सर कि फायरवुड और कैटल डंग के थ्रू हम किसकी बात कर रहे हैं, कि जो बेसिकली जो कैटल्स जो होता है वो अपना जो रेजिड्यू, जो अपना वेस्ट जो छोड़ता है ना, उसे हम क्या कहते हैं, कैटल डंग केक। बेसिकली अब कुछ बच्चों को आइडिया लग गया होगा। फिर हम चलते हैं क्या कि सर इसका यूज सबसे ज्यादा कहाँ होता है सर, रूरल इंडिया में होता है। फिर हम आगे देखते हैं according to one estimate more than 70% energy requirement in rural households is made by this two. Basically क्या है, लगभग लगभग हम जो इंडिया बेसिकली हम बात करने जा रहे हैं हमारे इंडिया के बारे में सर, इंडिया में जो ये कैटल डंग हुआ, फायरवुड हुआ ना, इसके थ्रू लगभग लगभग 70% एनर्जी रिक्वायरमेंट क्या की जाती है, फुलफिल की जाती है। कहाँ पे सर, रूरल हाउस होल्ड्स में। मतलब सर फायरवुड और कैटल डंग के थ्रू लगभग 70% जो हमारी एनर्जी नीड्स है ना, जो हमारी है ना बेसिकली जो फ्यूल नीड्स है ना, हम उसे सेटिस्फाई करते हैं विद किससे, फायरवुड और कैटल डंग से। फिर हम आगे देखते हैं क्या continuation of this is increasingly become difficult due to decreasing forest area. Basically अब क्या है ना, हम उसको ज्यादा टाइम तक यूज नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे सर? क्योंकि जो फॉरेस्ट एरिया है वो धीरे धीरे कैसे हो रहे हैं, डिक्रीज होते जा रहे हैं। Moreover using dung cake too is being discouraged because it consumes most valuable manure which could be used in agri. Moreover, using dung cake too is being discouraged because it consumes most valuable manure which could be used in agriculture. Basically क्या है, जो ये हमारा डंग केक है ना, कैटल डंग केक है, उसके है ना एक ही यूज नहीं कि उससे एनर्जी जनरेट हो सकती है, बेसिकली वो फ्यूल के जैसे यूज हो सकता है। नहीं सर, उसका एक यूज और भी है, वो एज एन मैन्योर यूज हो सकता है। सर मैन्योर किसके लिए सर? एग्रीकल्चर के लिए। अब हम इस लेक्चर का एक बार है ना बच्चा रिकैप देख लेते कि आज हमने क्या-क्या देखा। बेसिकली हमने समझा कि एनर्जी Resources क्या होते हैं। एनर्जी Resources हमारी ऑल एक्टिविटीज, मतलब हमारी जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी की जो डिमांड है, बेसिकली ट्रांसपोर्टेशन की जितनी भी डिमांड है, हमारे इंडस्ट्रीज की जो डिमांड है ना, वो हम फुलफिल करते हैं सर किससे? हम एनर्जी से उसको फुलफिल करते हैं। अब जो एनर्जी है वो हमें क्या प्रोवाइड करता है? कुकिंग, लाइटिंग, हीट, बेसिकली जो व्हीकल्स है और मशीनरीज है उस, उसका यूज हम क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि हमारे पास क्या है, एनर्जी है। फिर हम देखते हैं बेसिकली कि जो एनर्जी का जनरेशन है वो कोल से, पेट्रोलियम से, नेचुरल गैस और यूरेनियम से हो सकता है। और इसी के साथ साथ हमने एनर्जी का क्लासिफिकेशन पढ़ा। क्लासिफिकेशन में हमने देखा कि कन्वेंशनल सोर्सेज भी होते हैं और नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज भी होते हैं। कन्वेंशनल सोर्सेज मतलब जो बस वन टाइम यूज है, उसके बाद हम उसे यूज नहीं कर सकते, और ये कई सालों से यूज होते आ रहे हैं, इसलिए हम क्या कह सकते हैं, इसे कन्वेंशनल कह सकते हैं। जबकि नॉन कन्वेंशनल अभी रिसेंट टाइम्स में ऐसी टेक्नोलॉजीज आई है जिसके थ्रू हम इसको यूज कर पा रहे हैं। फिर जो हम देखते हैं कि जो कन्वेंशनल सोर्सेज हैं वो कैसे होते हैं, एग्जॉस्टेबल होते हैं, जबकि जो हमारे नॉन कन्वेंशनल है वो एग्जॉस्ट इन जो कि जबकि जो हमारे नॉन कन्वेंशनल है वो कैसे होते हैं, इनएग्जॉस्टिबल। जो हमारे नॉन कन्वेंशनल है वो कैसे होते हैं, इनएग्जॉस्टिबल होते हैं, मतलब हम उन्हें बार-बार यूज कर सकते हैं। अब इसके एग्जांपल है coal, petroleum, natural gas etcetera. और नॉन कन्वेंशनल के क्या-क्या है, टाइडल, विंड, सोलर एनर्जी। फिर हम आगे देखते हैं क्या, this sources are polluting. Basically क्या है, जो कन्वेंशनल सोर्सेज है ना वो एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहे हैं, जबकि नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज जो है वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली होते हैं। फिर हम आगे देखते हैं कि जो कन्वेंशनल सोर्सेज है ना उसमें एक फायरवुड है, कैटल डंग है, कोल है, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैसेस है, ये सब आते हैं। और जो नॉन कन्वेंशनल है ना उसके अंदर सोलर है, विंड है, टाइडल है, जियोथर्मल है, बायोगैस है एंड एटॉमिक एनर्जी उसमें आती है। फिर हम आगे देखते हैं क्या कि एनर्जी रिक्वायरमेंट जो है इंडिया की लगभग लगभग 70%, बेसिक जो इंडिया का रूरल हाउस होल्ड है ना वहां पे 70% जो रिक्वायरमेंट है वो हम कैटल डंग और दूसरा फायरवुड से क्या करते हैं, उसको फुलफिल करते हैं। फिर हम आगे देखते हैं क्या कंटिन्यूएशन पर है ना, इसमें भी एक प्रॉब्लम है कि हम इसको कंटिन्यू और ज्यादा हम यूज नहीं कर सकते। हम इसको ज्यादा यूज क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ज्यादा यूज करने के कारण, ज्यादा फायरवुड यूज करने के कारण अब फॉरेस्ट एरिया क्या है, कम होता जा रहा है। और इसी के अलावा जो हमारा कैटल डंग है ना, उसका एक यूज और भी है, क्या सर? वो एज इन मैन्योर यूज होता है, किसमें सर? एग्रीकल्चर में। फिर हम देखते हैं बच्चा कि अभी तक हम ये समझ चुके हैं सर टाइप्स ऑफ एनर्जी क्या है। अब हम नॉन कन्वेंशनल, कन्वेंशनल सोर्सेज के बारे में हम आगे आने वाले वीडियोस के अंदर देखेंगे। बच्चा इस टॉपिक से रिलेटेड, इस चैप्टर से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बता सकते हैं। Thank you.